अगर आप उसकी सबसे बड़ी चुनोती के बारे में पूछ है तो ये पाची शायद पूछी तक पहुच जाएगी फाइनाइंस हर कंपनी का जीवन है लेकिन नई कंपनियों के लिए पूछी विशेश रूप से महतुकून है विद्य पोशिन की कमी के कारण छोटे और मध्यम आकार के उद्यम विशेश रूप से प्रभावित होते हैं इसे समझने के लिए SBI ने अपने MSME रिने विद्य चाता के तहट माइक्रो, स्मॉल और मध्यम आकार के उद्यमों के समर्धन के लिए 2016 में अद्वित्य योजनाओं का एक सेट लौच किया है आज के इस एपिसोड में हम SBI के आयात नरयात विद्योजनाओं और फ्लीट विद्योजनाओं पर एक नजर डालते हैं जिसकी वज़े से उनकी पूर्ण शमता को साकार करने में दो अनूखी व्यविसायों को काफी मदद मिली है लीट फाइनांस स्कीम मौजिदा परिवहन अपरेटरों को दस करोर रुपए तक के टर्म लोन प्रदान करता है जिसमें ट्रकों, ट्रेलरों, ट्रैक्टरों, बसों जैसे कम से कम दस कमर्शिल वाहनों के मालिक है रिब नाशी में शरीर, बीमा, पंजिकरन और सड़क कर की लागत शामिल है चुनिन्दा मामलों में सम पार्षपिक मुख सुरक्षा भी उपलब्त है पिसमें बस्ने मौली गोई बुक्रवड़ों पार्षप लाट राव लाट Ohio भी एलाट उप्नाटमा कि एली टर्दूरे, भी जवश्च के लाट्रे, bisa पार्षप्नाटमा का में वाहनिट प्रषप्नाटमा लाट वीजाटमा साभवां प्रेंदानी टी टार्षप्नाटमा आपकनयाोज वेप्टिख वीज़ आपकोंपनेट मेलगे गाप्ति टारिव इस वेट अच्ति कर्म का मेल रेड़िज़ और सबीज़ इस अगाटय वेजि़। with credit monthly which is a FinTech and the small value loans will be extended through credit monthly. In detail space or small value loans this model works very little. But if it comes to the larger loan then this model does not work then it is the individual assessment of the credit requirement. And third is that wherever bank is convinced that they have a viable business model but are unable to scale up because the finance is not available. So bank is willing to participate as an equity partner also in this FinTechs and start-ups. . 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 शे करोन रुपे के रिन को स्विक्रित किया, ताकि उमेद अपने वैपार के विस्कार के सपना को पूरा कर सके. में वापस 45 बस का नया कॉंट्रैक मिला, जिसका वन स्ट्रोप वापस फाइनांस स्टेट बेंक ऑफ इंडिया नी किया, नो करोर साथ लाग रुपेगा, उनसे साथ वो रिलेशन जो 2006 से कंटीनियूस सा वो बरकरार रहा, वो 2017 में उन्होंने वापस नया इक बसेस के लिए न 9-12 days में हुआ with a minimal documentation paper work, और agreement और वो सारा process दो दिन में हो गया, और disbursement का एक या देड़ दिन में हुआ, यह process जो है वो simple और fast था, future plans में अलग-अलग cities में अगर public transportation का tender bidding होता है, वहाँ participate करने का है, presently MSRTC में हम लोगों के पास sub-assist का order है, जो loan SBA से लेने का process चल रहा है भी और इससे सो बस या future में जो भी बसिस आएगा से मैं employment generate कर सकता हूं, in the field of drivers, office staff, maintenance rights, और दूसरों लोगों को मेरी साथ साथ employment और साहिता financially कर सकता हूं स्थानी परिवहन के एक छोटे परिवहन कंपनी के वी है, ज्यादा तर छोटे और बड़े operator, वहनों के अपने fleet में निवेश करने के बजाए, यात्मियों को सेवा पतान करने के लिए, तीसरी पार्टी सेवाओं का इस्तमाल करते हैं, ताकि वो स्वयम का समय और पैसा अजबूत इरादा रखता है, और एक कुशल संचालन प्रबंधा ऐसे खाते को चलाने के लिए महत्तपून है. आपों के अंदर ही घाडियों को रिपेरिंग किया जाते हैं, जिसमें फॉर्मेन, सुपर्वाइजर, पूरा स्टाफ हम खुद यहां रखते हैं, और ज्यादा ज्यादा आदमियों से काम करवा के गाम को पूरा करते हैं. बिजनस हमारे फेमिली बिजनस हम घर के आठ नोमेंबर इसमें लगे हुए हैं, प्लस हमारे साथ में 700 से 800 आदमि, ड्राइवार, कंडेक्टर, लेबर, फॉर्मेन स्टाफ, सुपर्वाइजर स्टाफ जो काम करता है, हमारे साथ साथ उनका भी प्रोग्रेस हो रहा है, उनक अब आगे बढ़ने का चांस इस बढ़ रहा है, जिसमें SBAE का सपोर्ट साथ में अच्छा है हमारे लिए, और और भी छोटे आदमियों को SBAE, लोन ज्यादा से ज्यादा दे है, जिसे ज्यादा रोजगार खड़ा हो उमेद के श्री मारूती प्रेवल्स ने गुजरात में राजकोड और एहमदवार जैसे शहरों में कुल 105 बसों की स्थापना की है, और 160 ड्राइवरों और अन स्थाफ के लिए रोजगार मुहया कराया है यह कंपनी में, मारूती कंपनी में हम 10 साल से काम करते हैं, स्थार्टिंग में पगर था 140 रुपया, जैसे जैसे गारिया बढ़ती जा रही है, अभी 8 कल्ला का 350 रुपया मिलता है, उसमें से हमको रोजगारी सबको एक ही सार की है में मारूती ट्रावल में पिछला आठ मेने से काम कर रहा हूं, इनके स्थाफ और हमारा सह करमचारी, इनके साथ में मुझे अच्छी स्थार से स्योग मिलता है, और इस कंपनी से मुझे बहुती संतोस है as the company is growing, all the employees are growing with it, I have learned a lot, grown a lot When I started, I don't know, I would be able to do this or not but today I am capable of doing whatever the various whatever the work is or whatever have alert it to me I can deal with the company, I have got the skillset which are been, I have got it because of this company, or else I won't have that परिवहन विजाडों से तिन निर्माताओं का SBI के पास सबके लिए एक योजना है SBI के MSME रिंड ना केवल नए व्यादसारों की मदद कर रहे हैं बलकि बाजार को विस्तारित करने के लिए और विवतता लाने के लिए पहले से स्थापिर लोगों का समर्थन भी कर रहे हैं कानपूर आधारित Mercury Industries एक ऐसा ही व्यवसाय है 1985 में स्थापिर ये भारत की सबसे बड़ी सामान्य लाइन कैम निर्माताओं में से एक बन गई है भारत और पूर्वी आफ्रिका के चारो कोनों में फैले कागानों के साथ Mercury Industries एक मजबूत प्रसिद्ध कंपनी है कंपनी को निर्माताओं के लिए आयात निर्यात वित्ति योजना के तहत SBI इसल धनप्राप्ट हुआ था So when it comes to an exporter, the exporter requires finance at the initial stage when he receives an export order he needs what we call as a pre-shipment finance stage So we extend pre-shipment finance both in Indian rupee as well as foreign currency When we give them loan in foreign currency it would be linked to the LIBOR So which means it's very very cost competitive for the customer And the Indian rupee loan is also very very cost competitive And some of the segments of these customers are eligible for interest equalization Which is an interest to subsidy that they get back from the government Even that facility is there So that the cost to the customer comes to something below 7% or around 7% Then as far as the post-shipment is concerned that is after the goods are shipped They would prepare a bill and they come to the bank for negotiation Negotiation if there is a letter of credit available Or if there is no letter of credit it could be a plain simple bill purchase or bill discounting So the post-shipment finance facilities also available from the bank Then when it comes to the post-shipment finance you can also do it in foreign currency so that it becomes very very cost competitive for the customer Now another very important thing that is there for the exporter importer customers is that They are dealing in a currency other than Indian rupee which is continuously fluctuating Therefore, they need some risk mitigation products also So the bank offers products like forward contracts, options and you know related products So both covering the foreign exchange interest fluctuation as well as sometimes if they have a foreign currency borrowing interest rate fluctuation also can be you know covered So these are derivative products are also available from the bank For the importers sometimes what happens is that they are importing both current assets as well as fixed assets So these can be provided through foreign currency route under a scheme called buyer's credit So under the buyer's credit if it is the current asset that is the working capital assets which are being financed up to 12 months And if it is fixed assets it could be as long as 3 to 5 years it can be financed So this is again a foreign currency borrowing which we arrange through our foreign offices We have about 200 foreign offices our own foreign branches as well as joint venture companies through whom we can arrange this finance Sometimes we may even arrange this finance through our foreign correspondence if they are offering a better competitive pricing So this way we are actually sailing along with the exporter and importer customers in providing appropriate customized products and services for them We started with very modest roots We had 3 lines, 3 can making lines and very limited presses when we started over a small square footed area Most of the processes were carried out manually Over the passage of time however we have grown to become the market leaders in India Our operations now extend to 4 locations in India and also in Africa Our turnover also has grown exponentially over the years So one of the main factors that I would say has driven this growth has been our constant quest to associate with the best in the country So our customers like you would see are blue trip firms mostly We deal with Asian Pains, Kansai, Naralak, leaders in their field So working with these leaders has I feel made us also strive to be working at that level So when we say we are an SME, we are an SME maybe in terms of business But in terms of thought process, quality, where we want to be We like to compare ourselves with the best in the world Then again when I say we associate only with the best SBI also comes in there in terms of being a finance partner who has stood by us through and through So we have found their services to be quite the best in this entire journey that we have had And I feel that they have contributed substantially into making our journey what it is and making our company what it is No.8,1 crore rupee ke turnover ke saaf Mercury industry apne banner ke antargarh Utpado ka vyaapak spectrum binaati hai Company NaVinta me kafei vishwaas rakhti hai Or is ki sami machinery or upkaran ko adhiktam dhksta aur output ke liye adhichi rakhya gaya hai हम जनरल लाइंग कैन इंडस्टी में हैं, इसमें ये इंडस्टी जो है वो लेबर ओरियंटेड इंडस्टी है, जहां लेबर का इंवल्मेंट बहुत जादा है, आटोमेशन करने के लिए आपको वो स्टैंडर्स के राव मटीरिल्स भी यूज करने पड़ते हैं, कल्चरली भी आपको एड्यूकेट होना पड़ता है, तो अर्लियर जिसे हमारा पहले वोल्यूम था तो मैनेज हो रहा था, अब डिफिकल्टी आई हमें जब थोड़ी थोड़ी लेबर की आई, थोड़ी कॉलिटी इशू आये, यूमिन एर्र होते थे तो वी ग्राजुली शिफ्ट पूने में भी हमारे पास ऑटोमाटिक लाइन है, हम आगे भी अपने आपको और इंप्रूव करके आउटोमेशन पर जा रहे हैं, इन टरम्स ऑफ कॉलिटी, कॉस्ट डिदक्शन और स्टैंडर्ड़्स तीन दश्कों पहले एक विनम्र शिरुवात से, मर्किरी इंडस्ट्री, अब भारत और एफ्रिका के आणहा दर्जन शिफ्टों में चार सो लोगों को रुज़दार देता है मैंने 1994 में आज़े ट्रेनी यहां पर जॉइन किया था और आज मैं मैं मैंनेजर फाइनल्स की पोस्ट मर हूँ कंपनी ने जिसे साब से ग्रोथ करी है, उसे साब से सारे इंप्लॉईज और कंपनी के जो भी वरकर से उनकी भी ग्रोथ हुई है मैंनेजमेंट के साथ हमारे रिष्टे बहुत अच्छे है, जो भी कोई प्रॉबलम होती है, उसका सल्यूशन हम मैंनेजमेंट के थू ही निकाल लेते है और मेरी परसनल लाइफ में इस कंपनी का बहुत योगदान है, फाइनशली मैं सिक्योर हूँ, इंडिपेंडेंडेंट हूँ, सेल्फ रिस्पेक्ट है मुझ में इसी वज़े से, क्योंकि मैं यहां वर्क कर रही हूँ और बाकी वर्क कल्चर यहां पर बहुत अच्छा है अच्छोटी लिमिट से चार्ट किया था, आज वो लिमिट काफी सब्सेंशल उनने दे दी है, इस बार हमारी इंडास्ट्री में प्रॉब्लम यह है कि मशीन सारी इंपूर्टे होती जादा तर, कैन इंडास्ट्री मशीन इंडिया में इच्छी बन नहीं रही, जो मशीन आज बाहर हम लोग पहले तीन साल, चार साल के लोन में लाते थे, आज हम लोग को दस साल का इनन लोग टर्म लोन दे रहे हैं फो मशीन, विच वर नसमी वरी गूड़ तो हमको प्रॉपितल फिनांस किया है, हमको मशीन और इंवेस्में करने में हैं, इस वरी फूप रिषफो नसमी राहर हम लोग को लोग टेसलिए, विच वो लोग प। चासरी वी राईवेस्टे भी जिखने करने को लोग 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 ज़री जवेस्ट में हैं, विचितल खूप जर्पाने को अप्र best in the market. The kind of support SPI offers, again full marks there. And in terms of getting work done, SPI really manages to do it. एक और सपलता की कहानी है. ये अग्रणी वित्योत पार किसी भी MSME उद्यमी जिसके पास दूर दर्शिता है और एक मजबूत प्लान है उसे ये आगे बढ़ने की सुवधाय प्रदान करता है. फोस्वारी प्रणी नहीं अव्योत प्रणी जद्योत प्रणी प्रणी वित्योत